आज बात हम लोग करेंगे Clause, हिंदी होता है upwakya. आपने वाक्य तो जरूर सुना होगा, तो सेंटेंस और Clause को बहुत ही आसानी से समझते हैं। सेंटेंस आपका होता है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, और Clause क्या होता है आपका सब्जेक्ट वर्ब। वर्ब आपका कौन सा? फिनाइट वर्ब। अब आप सोच रहे होंगे कि फिनाइट वर्ब क्या होता है, तो बढ़िया से समझिएगा। फिनाइट वर्ब उसे कहते हैं जो सब्जेक्ट के अनुसार चेंज कर जाए, जो सब्जेक्ट के अनुसार चेंज कर जाए वो आपका फिनाइट वर्ब होता है। अब समझते हैं Clause क्या है, इसके डेफिनेशन के बारे में, कितने टाइप्स होते हैं। तो देखिए, a clause is a group of words which forms part of a sentence and contains a subject and a finite verb of its own. Clause वैसे शब्द समूह को कहा जाता है जो किसी वाक्य का अंश हो, जो किसी वाक्य का अंश हो और जिसमें एक सब्जेक्ट और एक फिनाइट वर्ब हो। ध्यान रखिएगा, एक सब्जेक्ट, सब्जेक्ट आपका दो ही होते हैं, या तो नाउन नहीं तो प्रोनाउन, जिसमें आपका एक सब्जेक्ट और एक फिनाइट वर्ब हो, उसे क्या बोलेंगे? Clause. ठीक है, एग्जाम्पल्स को देखते हैं। You will pass if you work hard, इसमें आपका दो Clause है, कौन कौन? You will pass और सेकंड आपका इफ यू वर्क हार्ड। अब, अब बात करेंगे Clause के टाइप्स की। तो Clause दो प्रकार के होते हैं। पहला आपका प्रिंसिपल Clause, इसका एक और नाम है मेन Clause और इंडिपेंडेंट Clause. आप नाम से ही लग रहा है प्रिंसिपल Clause का मतलब मेन Clause, यानी कि प्रधान upwakya. एक तरह से समझिए तो ये क्या है, मालिक है। दूसरा आपका होता है सबऑर्डिनेट Clause, डिपेंडेंट Clause. इसको आप समझ लीजिएगा नौकर, यानी कि मालिक कौन आपका हो गया प्रिंसिपल Clause, और दूसरा आपका हो गया सबऑर्डिनेट Clause जो कि नौकर। तो Clause कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक सेंटेंस में दो पार्ट होंगे तो एक पार्ट आपका क्या हो जाएगा प्रिंसिपल Clause, और दूसरा पार्ट आपका क्या हो जाएगा सबऑर्डिनेट Clause. अब बात रहेगी कि भाई हम ऐसे आइडेंटिफाई कैसे करेंगे कौन सा आपका प्रिंसिपल Clause है, कौन सा सबऑर्डिनेट Clause है। यही आइडेंटिफाई करने के लिए आपके पेपर में पूछा जाएगा, तो ये मैं आपको बताने वाला हूं, ध्यान से समझिएगा। पहले ये समझते हैं ना कि प्रिंसिपल Clause होता क्या है। वह Clause जो किसी अन्य Clause पर निर्भर नहीं रहता है। मैंने आपको बताया मालिक, मालिक किसी पर निर्भर नहीं होता है मेरे भाई। तो क्या हो गया प्रिंसिपल Clause, वह Clause जो किसी अन्य Clause पर निर्भर नहीं रहता है। और दूसरा आपका है सबऑर्डिनेट Clause, वह Clause जो अपनी अर्थ की पूर्णता के लिए प्रिंसिपल Clause या अन्य Clause पर आश्रित होता है, यानी कि दूसरे के ऊपर ये डिपेंड होगा सबऑर्डिनेट Clause.
पहला आपका प्रिंसिपल Clause, प्रधान upwakya, दूसरा आश्रित upwakya. नोट, निम्नलिखित कंजक्शंस से शुरू होने वाले Clause सबऑर्डिनेट Clause होते हैं। देखिए यही पॉइंट बेहद इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित कंजक्शंस से स्टार्ट होने वाले Clause सबऑर्डिनेट Clause होते हैं। आइडेंटिफाई करने का बेस्ट ट्रिक, आप कंजक्शन जरूर पढ़े होंगे, कोऑर्डिनेट कंजक्शन और सबऑर्डिनेट कंजक्शन। तो सबऑर्डिनेट कंजक्शंस का जितना भी एग्जाम्पल्स आपका होगा, उसके बाद यदि कोई सेंटेंस आपका होगा तो समझिएगा कि सबऑर्डिनेट Clause है। एग्जाम्पल्स को समझते हैं। As, if, till, until, that, unless, etcetera, यानी कि और भी आपके एग्जाम्पल्स हैं। ये यदि वाक्य में हो तो इनके बाद का सेंटेंस यदि आपका रहे तो समझ जाइएगा सबऑर्डिनेट Clause और इसके पहले का प्रिंसिपल Clause. अब एग्जाम्पल्स को देखते हैं एक सेंटेंस को। सेंटेंस आपका है you will pass if you work hard. नहीं बोलते हैं यदि तुम मेहनत करोगे तो तुम क्या हो जाओगे, पास हो जाओगे। तो you will pass if you work hard में यदि आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन आपका प्रिंसिपल Clause है और कौन सबऑर्डिनेट Clause है तो समझिए। इफ, इफ जहां से आपका स्टार्ट है, इफ यू वर्क हार्ड, तो ये पार्ट आपका हो जाएगा सबऑर्डिनेट Clause और इसके पहले है यू विल पास, तो ये आपका हो जाएगा प्रिंसिपल Clause. बेहद ही आसान सा ट्रिक है आपका, बढ़िया से समझ लीजिए। सबऑर्डिनेट Clause इफ जहां से स्टार्ट आपका है उसके बाद का सेंटेंस सबऑर्डिनेट Clause, इसके पहले जो है वो आपका प्रिंसिपल Clause. तो ये आप समझ गए Clause. Clause क्या होता है आपका, एक सब्जेक्ट और एक वर्ब। वर्ब कौन सा, फिनाइट वर्ब, और ये शब्द समूहों का ही एक आपका क्या है भाई, भाग है, एक पार्ट है जिसमें एक सब्जेक्ट और एक फिनाइट वर्ब होता है। Clause आपका दो प्रकार के, कौन कौन, प्रिंसिपल Clause जिसका दो नाम और है, main clause, independent clause. Principal clause आप एग्जाम्पल्स में मालिक समझिएगा, सबऑर्डिनेट Clause का डिपेंडेंट Clause यानी कि निर्भर, यानी कि नौकर। आपको मालूम है नौकर जो होते हैं वो मालिक पर निर्भर होते हैं। तो आपका क्लॉजेस दो प्रकार के, पहला आपका प्रिंसिपल Clause और दूसरा सबऑर्डिनेट Clause. आई होप आपको समझ में आ गया होगा Clause के बारे में। ओके, धन्यवाद।